Hello everyone, welcome and welcome back to Sagacious Pathshala, and in today's lecture we will be learning about electronics, uh, जो कि, uh, ICT के सिलेबस में एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो, uh, पढ़ने से पहले हम ये जान लेते कि हमें पढ़ना क्या है। तो electronics में हमें Basic Electronics के जस्ट प्रिंसिपल और एप्लीकेशन पार्ट्स हमको जानना है। इसके अलावा हमें, uh, electronics में, uh, फिजिक्स नहीं पढ़नी है कि चीज़ें काम कैसे करती हैं, चीज़ों का एप्लीकेशन क्या है, सिर्फ हमें इतना पार्ट, सिर्फ एक जनरल नॉलेज होना चाहिए what is electronics is all about, right. तो चलिए देखते हैं व्हाट इज़ electronics. तो electronics is a branch of physics, हम सभी जानते हैं it is a branch of physics that deals with the emission and behaviour of electrons. तो ये ऐसी ब्रांच है फिजिक्स की जो एमिशन, एमिशन मतलब जब इलेक्ट्रॉन्स किसी जगह से बाहर निकलते हैं तो उस इलेक्ट्रॉन्स के एमिशन के, उसके बिहेवियर के और उसके जो आने वाले परिणाम हैं, जो भी इफ़ेक्ट्स हैं, उनके बारे में जब हम स्टडी करते हैं तो हम उस फिजिक्स की उस ब्रांच को कहते हैं electronics. आगे चलते हैं, देखते हैं कि हिस्ट्री क्या रही है electronics की या फिर पृष्ठभूमि क्या रही है electronics की। तो सबसे पहले 1897 में एक जे जे थॉम्सन नामक एक व्यक्ति थे, जे जे थॉम्सन नाम के एक साइंटिस्ट थे जिन्होंने इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी की थी। इन सभी को हमने आई एम श्योर सेवेंथ या एट्थ क्लास की केमिस्ट्री या फिजिक्स की बुक्स में हमने इनके बारे में पढ़ा हुआ है ऑलरेडी। देन, uh, इन 1904, uh, जॉन फ्लेमिंग नामक एक साइंटिस्ट ने सिंपल वैक्यूम ट्यूब का आविष्कार किया। सिंपल वैक्यूम ट्यूब जो थी उसमें दो, अ, टर्मिनल्स थे, दो टर्मिनल्स थे, इसलिए सिंपल वैक्यूम ट्यूब को क्या कहा गया, डायोड कहा गया। इस सिंपल, ये कुछ इस प्रकार की दिखती थी, नीचे से ऐसे दो टर्मिनल होते थे, जैसे आज हमारा डायोड दिखता है, फोटो डायोड या एलईडी डायोड, बिल्कुल उसी तरीके का ये दिखा करता था, जिसमें एक पॉजिटिव टर्मिनल और एक नेगेटिव टर्मिनल हुआ करता था। जो पॉजिटिव टर्मिनल था उसे एनोड कहा गया and the negative terminal will be known as cathode. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं 1907 में डी फ्रॉस्ट नाम के एक साइंटिस्ट थे, उन्होंने ट्रायोड बनाया। जिस तरीके से ये डायोड था जिसमें दो टर्मिनल्स थे, एक ट्रायोड बनाया गया जिसमें मेटल जंक्शन के साथ में एक तीसरा हिस्सा जोड़ा गया। तो इसके बनने के बाद से पहला कंप्यूटर के आविष्कार की नींव रखी गई। एक टीवी मॉनिटर जो हम सीआरटी मॉनिटर देखते थे, जो कुछ इस प्रकार के दिखा करते थे, उनका आविष्कार होना शुरू हुआ। भारी बल्कि टीवी हुआ करती थी, क्योंकि यहाँ पीछे एक्चुअली में क्या लगा होता था, यहाँ पीछे एक्चुअली में ट्रायोड लगा हुआ होता था, राइट। तो पहला कंप्यूटर बना उस समय जिसका नाम था इनियाक। इनियाक के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप मेरे जनरेशन्स ऑफ कंप्यूटर वाली वीडियोस को देख सकते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कि वैक्यूम ट्यूब के साथ क्या प्रॉब्लम हो गई थी, क्यों वहाँ पे ही रह के electronics, अ, आगे नहीं बढ़ी, या क्या ज़रूरत पड़ गई थी कि हमें और भी ज़्यादा आविष्कार करने पड़ गए। तो प्रॉब्लम क्या थी वैक्यूम ट्यूब्स के साथ कि they are very large, heavy and fragile, of course, क्योंकि ये किससे बनते थे, कांच के बनते थे, इसलिए इनके टूटने का डर था, और साथ ही में ये बहुत बड़े हुआ करते थे और बड़े होने के कारण ये हैवी हुआ करते थे। दूसरी चीज़ ये है कि कांच होने के कारण इनको गर्म होने में बहुत ज़्यादा समय लगता था, तो they consume very large power. पहले अगर किसी को कंप्यूटर चालू करना है तो उसे आधा घंटा एक घंटा पहले चालू करने में ही लगता था। जब वो वैक्यूम ट्यूब उतना पावर एक्वायर कर लेता था उसके बाद में वो कंप्यूटर फिर स्टार्ट होता था। फिर इसके कारण ये हुआ कि जब ज़्यादा पावर कंज्यूम कर ली तो कुछ समय बाद क्या होता था, ये वैक्यूम ट्यूब्स कुछ ज़्यादा ही हीट हो जाती थी, जिससे कंप्यूटर की एफिशिएंसी में फ़र्क पड़ता था बहुत ज़्यादा। आगे चल के 1946 में first vacuum tube based computer बना एनियाक, जिसके बारे में मैंने आपको पिछले पिछले स्लाइड में बताया। 1947 में ट्रांजिस्टर का इन्वेंशन हुआ। ट्रांजिस्टर का इन्वेंशन आपने इन व्यक्ति का नाम जरूर सुना होगा, William B Shockley. William B Shockley को ही ट्रांजिस्टर का जनक या ट्रांजिस्टर को बनाने वाला, बनाने वाले के नाम पे हम जानते हैं। एक्चुअली में ये थ्री साइंटिस्ट की टीम थी, John Bardeen, Walter H Brattain and William B Shockley. तो ट्रांजिस्टर के बनने के बाद में चीज़ें बहुत ज़्यादा आसान हो गई, बहुत ज़्यादा कॉम्पैक्ट हो गई, छोटी हो गई, क्योंकि ये एक बिल्कुल छोटी सी चिप हुआ करती थी इस तरीके की, जिसमें थ्री टर्मिनल्स होते थे, जिसमें ट्राई जंक्शन हुआ करते थे। अब और हाँ, ये कहाँ बना था? ये बेल लेबोरेटरीज में बना था। आगे जाके 1958 में इंटीग्रेटेड सर्किट यानी कि आईसी का आविष्कार हुआ और इसके आविष्कारक थे या फिर इसको बनाया था किसने? Robert Noyce and Jack Kilby ने। आगे जाके 1959 में मॉसफेट नाम का एक ट्रांजिस्टर बना जिसे मोहम्मद अटुल्ला और दावन कुहांग ने बनाया था। इसको वोल्टेज कंट्रोल करने और कंट्रोल करंट को करंट फ्लो को कंट्रोल करने के लिए इसको बनाया गया था। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि नाइनटीन में बना माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर के बारे में जानने से पहले मैं आपको एक चीज़ बता देती हूँ कि जब सेमी कंडक्टर का आविष्कार हुआ, semiconductors, semiconductors I am sure आप जानते होंगे, नहीं जानते तो आगे हम इसके बारे में ही पढ़ेंगे। हिंदी में इन्हें अर्धचालक कहा जाता है, अर्धचालक। और इनकी क्या स्पेशलिटी होती है कि कंडक्टर और कंडक्टर एंड insulators दोनों की तरह काम करते हैं। तो सेमीकंडक्टर के बनने के बाद में आया ट्राई ट्रांजिस्टर। देन ट्रांजिस्टर का उपयोग करके ही लोगों ने बनाया इंटीग्रेटेड सर्किट, जिसमें बहुत सारे ट्रांजिस्टर होते थे। और उसी तरीके से फिर आया क्या माइक्रो प्रोसेसर। माइक्रो प्रोसेसर की क्या स्पेशलिटी थी कि it has several of ICs over a single chip. एक छोटे से चिप के ऊपर बहुत सारे आईसीज होते थे। तो पहला जो माइक्रो प्रोसेसर बना उसका नाम था इंटेल 4004, जिसे Marcian Edward Tedhoff, Stanley Mazor and Federico Faggin ने बनाया था। इसी तरीके के दो माइक्रो प्रोसेसर के बारे में हम पढ़ेंगे जिनको बोलते हैं V L S I and U L S I. इनके बारे में और डिटेल में हम आगे जानेंगे। आगे बढ़ते हैं और हम देखते हैं कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज, बेसिक जो बुनियादी शब्दावली होती हैं electronics से रिलेटेड, वो देखते हैं। तो सबसे पहला इलेक्ट्रॉन। इलेक्ट्रॉन क्या होता है? ये it is a sub atomic particle. क्यों सब एटॉमिक पार्टिकल? हम सभी जानते हैं एटम होता है, उसमें एक न्यूक्लियस होता है, उसके अगल बगल बहुत सारे क्या होते हैं, शेल्स होते हैं, है ना। इंग्लिश में इन्हें शेल बोलते हैं और हिंदी में इन्हें बोला जाता है कक्ष। इन अक्षों में बहुत सारे इलेक्ट्रॉन्स घूम रहे होते हैं, राइट। तो इन electrons को हम सब एटॉमिक पार्टिकल इसलिए कहते हैं क्योंकि ये एक पूरे एटम का एक छोटा सा हिस्सा है, एक सब पार्टिकल है ये एक एटम का, इसीलिए हम इसको बोलते हैं सब एटॉमिक पार्टिकल। ये कैसा होता है? It is negatively charged. आप लोगों ने ज़्यादातर ऐसे देखा होगा इलेक्ट्रॉन को लिखा हुआ, तो it is generally negative charged, right. आगे देखते हैं इलेक्ट्रॉनिक चार्ज क्या होता है। इलेक्ट्रॉनिक चार्ज क्या है? एक्चुअली में ये एक फिजिकल प्रॉपर्टी है, एक भौतिक गुण है किसी भी पार्टिकल का, किसी भी मैटर का, that causes it to experience a force when placed in electromagnetic field. जब किसी भी पार्टिकल को या किसी भी मैटर को आप एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक या फिर विद्युत चुंबकीय क्षेत्र में रखते हैं तो उसके कारण उत्पन्न हुए उसमें जो भौतिक गुण होते हैं उसके कारण जो भी उसमें प्रॉपर्टीज आती हैं, गुण आते हैं, उसे हम क्या बोलते हैं, उसका चार्ज बोलते हैं। चार्ज कैसा होता है? चार्ज पॉजिटिव भी हो सकता है, charge can be negative also, negative भी हो सकता है। और एक बात इंपॉर्टेंट जो हम बचपन से ही जानते हैं कि like charges repel each other, मतलब अगर निगेटिव निगेटिव पास आएंगे तो एक दूसरे को क्या करेंगे, दूर भेजेंगे। अगर पॉजिटिव पॉजिटिव पास आएंगे तो एक दूसरे को दूर भेजेंगे। लेकिन अगर एक निगेटिव और पॉजिटिव पास आएंगे तो ये इलेक्ट्रॉन को या फिर करंट को फ्लो होने देते हैं। तो like charges repel each other and unlike charges attract each other. Any object with no charge is refers at neutral. और ऐसे भी प्रकृति में ऐसे भी पार्टिकल्स होते हैं, नेचर्स में ऐसे भी मैटर होते हैं जिनमें कोई चार्ज होता ही नहीं है, तो फिर हम उन ऐसे पार्टिकल्स को या ऐसे मैटर को क्या बोलते हैं, न्यूट्रली चार्ज या फिर न्यूट्रल मैटर। इस पर कोई चार्ज नहीं होता है, जीरो भी हम इसे कह सकते हैं। देन इलेक्ट्रॉनिक करंट क्या होता है? It is a rate of flow of a positive charges and it is measured in ampere. होता क्या है, आ, जब आप नाइन्थ क्लास की फिजिक्स पढ़ेंगे तब आप जानेंगे कि इलेक्ट्रॉन जिस भी डायरेक्शन में चलता है उसके उल्टे डायरेक्शन में क्या होता है, करंट का फ्लो होता है। इसको हम हमेशा एम्पियर में नापते हैं। ओके, आगे देखते हैं फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक करंट क्या था, वही जो मैंने अभी बताया आपको कि the direction of a positive charge, जिस भी डायरेक्शन में पॉजिटिव चार्ज चलेगा उसी डायरेक्शन में आपका क्या चलेगा, करंट यानी कि आई चलेगा, जिसे हम किस में नापते हैं, एम्पियर्स में नापते हैं। एम्पियर उसका नाम इसलिए पड़ा जिन साइंटिस्ट ने इसका इसकी खोज की उनके नाम पे ही इसकी एसआई यूनिट का नाम रखा गया एम्पियर। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं what is electric field. Electric field is a force produced by any charge near its surrounding. कोई चार्ज रखा है उसके ऊपर अगर उसके वातावरण के कारण जो भी उसके ऊपर जो भी चार्ज आता है उसे हम उसका क्या बोलते हैं, उसका इलेक्ट्रिक फील्ड बोलते हैं, राइट। आगे देखते हैं what are conductors of electricity. ऐसे material materials that allow electrons to pass through them easily. ऐसे मटेरियल जो अपने पास से इलेक्ट्रॉन्स को अपने अंदर से आसानी से गुजरने दे देते हैं उन्हें हम क्या बोलते हैं, कंडक्टर्स बोलते हैं। This property of conductors is called as conductivity. और इसके इस गुण को हम क्या बोलते हैं, कंडक्टिविटी बोलते हैं। हिंदी में अगर हम पढ़ें तो कंडक्टर्स को हम हिंदी में बोलते हैं चालक, और ऐसे पदार्थ या ऐसे मटेरियल जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को पास होने दें, जो अपने अंदर से इलेक्ट्रॉन को आसानी से जाने दें, तो उन्हें हम बोलते हैं चालक। और चालकों की इस प्रक्रिया को, इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं, उनकी चालकता बोलते हैं, राइट। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं what are the examples of the conductor. तो कंडक्टर होते हैं मेटल्स, ग्रेफाइट, ह्यूमन बॉडी। जी हाँ, आपने ज़रूर सुना होगा कि जब भी हम इलेक्ट्रॉन electronics से रिलेटेड कोई काम करें तो हम क्या पहन लें, स्लिपर्स पहन लें, ताकि स्लिपर क्या होते हैं, रबर के होते हैं, वो वो कुचालक यानी कि इंडक्टर की तरह काम करते हैं और वो इलेक्ट्रिसिटी को पास नहीं होने देते। लेकिन अगर आप बिना चप्पलों के कोई electronics से रिलेटेड कोई काम कर रहे हैं तब आसानी से बिजली जो होती है वो ह्यूमन बॉडी से आसानी से पास हो सकती है। लेकिन वहीं अगर आपके पैरों में चप्पल है तो ये धर, धरती में अर्थिंग नहीं होगी इसकी और ये आसान आपको करंट से शॉक लगने से बचा सकते हैं। आगे देख लेते हैं what are insulators. Insulator क्या होते हैं, ऐसे materials that does not allow electrons to pass through them, that does not allow electrons to pass through them. ऐसे मटेरियल जिनके अंदर से इलेक्ट्रॉन्स पास नहीं हो सकते उन्हें हम क्या बोलते हैं, इंसुलेटर। हिंदी में हम उन्हें बोलते हैं कुचालक।
तो ये ऐसे पदार्थ या ऐसे मटेरियल होते हैं जो अपने अंदर से इलेक्ट्रिसिटी को या फिर इलेक्ट्रॉन्स को पास होने नहीं देते, और यही वो मटेरियल होते हैं जो हमें इलेक्ट्रिक शॉक लगने से बचाते हैं, जैसे कि प्लास्टिक हो गया, पेपर हो गया, रबर हो गया, ग्लास है, सेरेमिक्स है, सेरेमिक मीन्स चीनी मिट्टी, राइट। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं what are semiconductors. Semiconductors are those materials which have the conductivity between conductors and non conductor. तो ऐसे मटेरियल जिनकी कंडक्टिविटी किनके बीच की हो, कंडक्टर्स एंड नॉन कंडक्टर्स के बीच की हो, तो हम उन्हें क्या कहेंगे, हम उन्हें semiconductors कहेंगे। हिंदी में इन्हें बोलते हैं अर्धचालक, हिंदी में इन्हें हम बोलते हैं अर्धचालक। तो होता क्या है एक्चुअली में, इसके बारे में हम आगे देखते हैं कि इसका मतलब क्या है कि ये कंडक्टर और नॉन कंडक्टर की तरह कैसे काम करते हैं। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल है गैलियम आर्सेनाइड, जिसे आजकल सोलर सेल में ज़्यादा देखा जाता है, एंड जर्मेनियम एंड सिलिकॉन जिन्हें हम इलेक्ट्रॉनिक सर्किट में ज़्यादातर देखते हैं, राइट। देखते हैं बैंड, बैंड थ्योरी क्या कहती है सेमीकंडक्टर से, जिसके, जिससे आपको समझ में आ जाएगा कि सेमीकंडक्टर जो कि कंडक्टर और नॉन कंडक्टर या फिर चालक और कुचालक की तरह दोनों की तरह काम कैसे करता है, देखते हैं। आइए, अगर हम किसी भी पार्टिकल को देखें और उसकी हम कंडक्टिविटी को अगर समझना चाहते हैं तो हम उसे बैंड थ्योरी से समझते हैं। तो बैंड थ्योरी में एक्चुअली में क्या होते हैं, दो बैंड होते हैं, one is conduction band and other is valence band. तो होता क्या है कि वैलेंस बैंड में होते हैं इलेक्ट्रॉन्स और बराबर मात्रा में होते हैं होल्स। जब भी इन्हें बाहर से एनर्जी मिलती है, जब भी इन्हें बाहर से एनर्जी दी जाती है, तब ये इलेक्ट्रॉन्स कूद कर कंडक्शन बैंड की तरफ बढ़ने की कोशिश करते हैं। अगर ये ऐसा कर पाते हैं, आसानी से कर पाते हैं, तो इलेक्ट्रॉन आसानी से पास हो जाते हैं और उस अवस्था में फिर हम उसको बोलते हैं क्या, कंडक्टर्स। जब ये बीच का गैप इतना ज़्यादा हो कि एनर्जी देने से भी इलेक्ट्रॉन्स वैलेंस बैंड से कंडक्शन बैंड ना पहुंच पाए, तो फिर हम उसे बोलेंगे क्या, इंसुलेटर। लेकिन semiconductors में ऐसा क्या होता है, semiconductors में ये प्रॉपर्टी होती है कि अगर इन्हें एनर्जी दी जाए तो ये किसकी तरह काम करेंगे, कंडक्टर की तरह काम करेंगे, यानी कि इनके इलेक्ट्रॉन्स आसानी से कंडक्शन बैंड में पहुंच जाएंगे। लेकिन अगर इन्हें एनर्जी देना बंद कर दी जाती है तो ये, अ, इलेक्ट्रॉन्स उस फॉरबिडन एनर्जी गैप को पास नहीं कर पाएंगे। जो एनर्जी ये बीच में जो गैप होता है इसे हम फॉरबिडन एनर्जी गैप बोलते हैं, तो ये इसको पास नहीं कर पाएंगे। और यही थी बैंड थ्योरी ऑफ semiconductors. आगे देखते हैं कि कितने टाइप के semiconductors होते हैं। semiconductors दो टाइप के होते हैं, एक होते हैं इंटरिंसिक semiconductors जिनको हम प्योर semiconductors के नाम से भी जानते हैं, और दूसरे होते हैं एक्सट्रिंसिक semiconductors जिनको हम इम्प्योर semiconductors के नाम से जानते हैं। इंटर-, इंटरिंसिक semiconductors क्या होते हैं, ये सिंगल टाइप ऑफ मटेरियल या एलिमेंट से बने होते हैं, जैसे कि या तो पूरे जर्मेनियम से बने होंगे या तो पूरे सिलिकॉन से बने होंगे। ये सबसे ज़्यादा कॉमन टाइप के सेमीकंडक्टर हैं जो हमें ज़्यादातर देखने को मिलते हैं। तो इसमें क्या होता है कि the negative charge carriers and the positive charge carriers are equal. इसमें जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और जो होल्स होते हैं, इन दोनों की मात्रा ही इनमें कैसी होती है, बराबर होती है। When temperature rises due to collision, few electrons unbound and contribute to the conduction of the electricity like conductors. तो वही बात कंडक्शन, अ, वैलेंस बैंड थ्योरी के जैसे कि होता क्या है कि एक थोड़ी सी भी एनर्जी देने से इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड से छूटकर कहाँ चले जाते हैं, कंडक्शन बैंड में चले जाते हैं और इससे इलेक्ट्रिसिटी पास होने लगती है। किसकी तरह, कंडक्टर्स की तरह। एट एब्सोल्यूट जीरो केल्विन, बहुत ही बिल्कुल जीरो डिग्री केल्विन पर या जीरो डिग्री सेल्सियस पे, इनमें क्या होता है, स्ट्रॉन्ग कोवेलेंट बॉन्ड बने होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स और होल्स के बीच में जो बॉन्ड होता है वो बहुत ही ज़्यादा मजबूत होता है और इसी के कारण ये कैसे वर्क करते हैं, इंसुलेटर की तरह वर्क करते हैं। और अगर इन्हें थोड़ा सा भी टेम्परेचर दिया जाए तो इलेक्ट्रॉन्स कहाँ जंप करते हैं, कंडक्शन बैंड की तरफ जंप कर जाते हैं। लेकिन ये क्योंकि सेम, इनमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन्स और होल बराबर होते हैं, तो जो कॉम्बिनेशन होता है इलेक्ट्रॉन्स और होल्स के बीच में वो उतना अच्छा नहीं होता, और इसीलिए प्योर टाइप के जो semiconductors होते हैं या कहें कि इंटरेक्सिंग टाइप, इंट्रिंसिक टाइप के जो semiconductors होते हैं, उनकी जो कंडक्टिविटी होती है वो बहुत ही ज़्यादा पुअर होती है। आगे देखते हैं what are intrinsic extrinsic semiconductors. Extrinsic semiconductors क्या होते हैं, इनमें इनको बनाने के लिए they are made up of very adding small amount of impurities. इसमें क्या मिलाया जाता है, इम्प्योरिटीज़ को मिलाया जाता है, और इम्प्योरिटी मिलाने के इस प्रोसेस को कहा जाता है डोपिंग। तो डोपिंग की प्रक्रिया से इसमें कुछ इम्प्योरिटीज़ मिलाई जाती हैं, जिससे क्या होता है कि जिस भी चीज़ की डेफिशिएंसी होती है, कमी होती है, उसे बढ़ाया जा सके। जैसे डोपिंग की doping process increases the conduction. दो टाइप से होता है, एन टाइप और दो, दूसरा होता है पी टाइप। एन टाइप में क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होते हैं, तो इलेक्ट्रॉन्स जब मेजॉरिटी में होंगे तो डोपिंग करके इसमें और इलेक्ट्रॉन्स को बढ़ाया जाता है ताकि क्या हो, इलेक्ट्रॉन्स और भी ज़्यादा, इसमें फ्लो होने लगें और इस तरीके के जो semiconductors होंगे वो इलेक्ट्रिसिटी अच्छे से प्रोड्यूस कर पाएंगे। तो जैसे इस, इस टाइप को सेमीकंडक्टर को बनाने के लिए बोरॉन को ऐड किया जाता है, उसी तरीके से पी टाइप के जो सेमीकंडक्टर होते हैं इसमें होल मेजॉरिटी में होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स माइनॉरिटी में रहते हैं। तब फिर क्या किया जाता है, इसमें फॉस्फोरस मिलाया जाता है ताकि क्या बढ़ सके, इलेक्ट्रॉन्स बढ़ सके, और फिर ये भी एक अच्छे प्रकृति का सेमीकंडक्टर बन जाता है। आगे देखते हैं, जब हमने semiconductors पढ़ा तो सेमीकंडक्टर का सबसे अच्छा एप्लीकेशन है डायोड्स। तो डायोड्स को semiconductors को semiconductors के मिक्स एंड मैच से बनाया जाता है। तो जब एक पी टाइप का सेमीकंडक्टर एक एन टाइप के सेमीकंडक्टर के साथ जोड़ा जाता है तब हम उसे क्या बोलते हैं, डायोड या फिर P N junction diode. Junction diode क्यों? क्योंकि इन दोनों को मिलाने से इनके बीच में क्या बनता है, एक जंक्शन बनता है। देखते हैं इसके बारे में कि diodes are the semiconductor devices which are used to protect circuits from limiting the voltage. Diode क्या करते हैं, ये ऐसे सेमीकंडक्टर डिवाइसेज हैं जो वोल्टेज को लिमिट करके सर्किट की क्या करते हैं, रक्षा करते हैं। It is essentially act as one way switch. ये किस तरीके से काम करते हैं, वन वे स्विच की तरह, सिर्फ इलेक्ट्रॉन को एक ही डायरेक्शन में जाने देते हैं, रिवर्स नहीं होने देते करंट को, और इस तरीके से जैसे ही करंट बढ़ता है तो ये सर्किट की सुरक्षा करते हैं। It allows to flow current easily in one direction but restricts restricts current in opposite direction. ठीक है, तो सिंबल एक डायोड का कुछ इस प्रकार से होता है जैसा यहाँ दिख रहा है। एंड, um, अगर आप इसको एक्चुअली में आप देखेंगे तो आपको ये कुछ इस तरीके से दिखेगा आपके आसपास में। और अगर हम इसको सर्किट में जोड़ते हैं तो पी टाइप के सेमीकंडक्टर को हमेशा positive terminal of the battery से जोड़ा जाता है, एन टाइप को negative terminal of the battery से अक्सर जोड़ा जाता है। आगे देखते हैं कि पी एन जंक्शन डायोड दो प्रकृति में कैसे यूज, दो तरीके से कैसे यूज हो सकते हैं। They are used in two ways. First is forward bias. Forward bias जो हम अभी पढ़ रहे थे, यानी कि पी टर्मिनल को पॉजिटिव से एंड एन टर्मिनल को नेगेटिव से जोड़ा जाता है। तो इसमें क्या होता है कि ये स्विच की तरह काम करता है। और अगर हम इसे रिवर्स बायस कर देते हैं, यानी कि हम पी टर्मिनल को नेगेटिव से और एन टर्मिनल को पॉजिटिव से जोड़ते हैं, तो फिर कैसे काम करेगा, ये ब्रेकडाउन की तरह काम करेगा। यानी अगर इसमें करंट फ्लो को अगर ज़्यादा बढ़ाया जाता है तो ये पी एन जंक्शन डायोड खुद को ही तोड़कर सर्किट की रक्षा करता है। ठीक है, तो ये था डायोड के बारे में। आइए देख लेते हैं कि बहुत सारे डायोड्स होते हैं। हमने बहुत सारे डायोड का नाम सुना है, जैसे कि एलईडी डायोड हो गया, फोटो डायोड हो गया, लेजर डायोड हो गया, एवलांच डायोड हो गया, शॉटकी डायोड हो गया और जीनर डायोड हो गया। ये सारे किसके एप्लीकेशन है, डायोड के एप्लीकेशन है या फिर सेमीकंडक्टर के एप्लीकेशन है। आइए एक एक करके सबको देख लेते हैं।
पहला है एलईडी डायोड या फिर लाइट एमिटिंग डायोड। इसको कब डिस्कवर किया गया था? इसको 1907 में एच जे राउंड के द्वारा इसको डिस्कवर किया गया था। ये कैसा डायोड होता है? ये एक पीएन जंक्शन डायोड होता है which when electrons and holes recombined with each other they release energy and in the form of photons. होता क्या है, ये एक पीएन जंक्शन यहाँ पे हम देखेंगे तो ये पी टर्मिनल है जिसको पॉजिटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से जोड़ा गया है और ये नेगेटिव टर्मिनल जिसको नेगेटिव टर्मिनल ऑफ बैटरी से जोड़ा गया है। ये फॉरवर्ड बाइज में एक पीएन जंक्शन डायोड होता है। तो जब इससे इलेक्ट्रिसिटी को पास कराया जाता है तो इससे जो एनर्जी निकलती है वो किसके रूप में निकलती है? फोटॉन्स के रूप में निकलती है। फोटॉन्स क्या होते हैं? जिस तरीके से किसी भी मैटर का बेसिक जो यूनिट होती है वो एटम होता है, उसी तरीके से लाइट की जो बेसिक यूनिट होती है वो होती है फोटॉन। ठीक है, the basic unit of light main और minute packets of energy which contributes electromagnetic waves, जिसको हम बोलते हैं फोटॉन। तो जब भी इसमें से इलेक्ट्रिसिटी पास होती है तो हीटअप होने के कारण इससे एनर्जी निकलती है और ये एनर्जी किसके रूप में निकलती है? लाइट के रूप में निकलती है, यानी कि फोटॉन्स के रूप में निकलती है। LED colours are dependent on the material used which emit different photons of different wavelength. तो आ, हमने अक्सर देखा हुआ है कि एलईडी डायोड जो होती है बहुत सारे कलर में देखने को मिलती हैं। तो ऐसा क्यों होता है? ऐसा इसलिए होता है तो जिस तरीके का उसमें उसको बनाने के लिए मटेरियल का यूज़ किया जाएगा उस तरीके के वो डायोड बनेंगे, राइट। कमेंट बॉक्स में आप बताइए मुझे कि किस तरीके के मटेरियल को यूज़ करके किस तरीके के कलर को निकाला जा सकता है। आगे बढ़ते हैं, what are the uses of diode. तो इन्हें आपने जनरली इंडिकेटर्स में देखा होगा गाड़ियों के, या फिर लैंप्स में देखा होगा, ब्रेक लाइट्स में देखा होगा, टॉर्च, बल्ब, बच्चों के टॉयज में बहुत सारी जगह पे आपने इसको देखा होगा। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं व्हाट आर फोटो डायोड। इनको कब बनाया गया था? 1948 में जॉन एन शाइफ या फिर जॉन एन शिवे, जो भी आप कहना चाहें, उन्होंने इसको डिस्कवर किया था, इसको इन्वेंट किया था। इसको बनाने के पीछे कैसे बनाया गया इसको? Photo diode is a PN junction diode in reverse bias. Important बात यह है कि कैसी है ये रिवर्स बायस है, मतलब इसका ये है कि इसका पॉजिटिव टर्मिनल जो होगा यानी पी टर्मिनल जो होगा उसको किससे जोड़ा गया? नेगेटिव टर्मिनल से, और नेगेटिव टर्मिनल को किससे जोड़ा गया या फिर एन टर्मिनल को किससे जोड़ा गया डायोड को? Positive terminal of the battery से। इससे हुआ क्या कि क्योंकि यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स इसकी तरफ बढ़े तो इलेक्ट्रॉन्स ने यानी कि नेगेटिव चार्ज ने पॉजिटिव को अपनी तरफ अट्रैक्ट किया, तो होल्स सारे किसकी किस तरफ खींचने लगे? इस तरफ खींचने लगे। और पॉजिटिव तरफ से जब होल्स यहाँ पे आगे बढ़े तो यहाँ से उन्होंने इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ यानी पॉजिटिव ने नेगेटिव को अपनी तरफ खींचा, जिसके कारण इस बीच के जो जंक्शन में क्या होता है, खिंचाव पैदा होता है, एक दूसरे एक दूसरे से अपोजिट डायरेक्शन की तरफ बढ़ते हैं, जिसके कारण ये जो बैंड होता है, ये जो बैंड होता है ये क्या हो जाता है, चौड़ा हो जाता है। और इसके चौड़े होने के कारण क्या होता है कि जब इस पर एनर्जी गिरती है, जब इस पर लाइट गिरती है, तब इससे इलेक्ट्रॉन्स छूट छूट कर बाहर निकलते हैं और जिसके कारण ये डायोड बेसिकली वर्क करता है। A light is a focused on the junction of diode. तो जब ये चौड़ी हो चुकी रहती है जंक्शन, तब इस पर लाइट को एक एक स्पेसिफिक वेवलेंथ की लाइट को, एक स्पेसिफिक फ्रीक्वेंसी की लाइट को इस पर डाला जाता है, जिस which increases light intensity more number of electron pair generator. और इससे क्या होता है कि लाइट के गिरने से यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स को पावर मिल जाती है, जिससे वो इधर उधर भागने लग जाते हैं और एक करंट रिलीज होता है, जिसे हम किसके नाम से जानते हैं, फोटो करंट के नाम से जानते हैं। अब ये फोटो करंट ही इस, इस एक्चुअली इस डायोड को वर्किंग देता है। अब इस तरीके के डायोड आपने कहा देखे होंगे शॉपिंग मॉल में जो ऑटोमेटिक डोर होते हैं वो एक्चुअली ऐसा होता है कि मान लीजिए यहाँ पे कहीं पे ज़मीन के पास में एक फोटो डायोड लगा होता है और ऊपर कहीं पे ये एलईडी या फिर कोई लाइट की कोई सोर्स लगी होती है। जब भी आप मॉल में जाते हैं और अगर आप लाइट के रास्ते पर जाके खड़े हो जाते हैं तो सर्किट ब्रेक हो जाता है और गेट आपके सामने ओपन हो जाता है, और जैसे ही आप उधर से हटते हैं तो वापस से सर्किट एस्टेब्लिश हो जाता है और डोर बंद हो जाता है। तो ये बहुत सिंपल एग्जांपल था एप्लीकेशन ऑफ फोटोडायोड का। देन आपने स्मोक डिटेक्टर्स देखे होंगे, स्मोक के आ जाने से सर्किट टूट जाता है और फिर वाटर स्प्रिंकलर्स चालू हो जाते हैं। उसी तरीके से शॉपिंग मॉल का जो बिलिंग काउंटर होता है उसमें क्या होता है कि आपने अक्सर देखा होगा कि इस तरीके का एक, अ, ट्रेडमिल टाइप से चलता है जिसमें बहुत सारे आइटम्स रखे होते हैं। तो जिस तरह जैसे जैसे आइटम्स इस बीम ऑफ लाइट को क्रॉस करते हैं, ये बीम ऑफ लाइट में एक काउंटर लगा होता है जो इनके गुजरने, गुजरते गुजरते आइटम्स की संख्या को या आइटम्स के नंबर को गिनता रहता है वन टू थ्री फोर करके, और वो अपने आप चलता रहता है, ऑटोमेटिकली चलता रहता है। आगे देखते हैं फैक्ट्री में प्रोडक्ट काउंटर जो मैंने अभी बताया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं और देखते हैं what is laser diode. Laser diode को 1960 में एच मेमन ने इसको इन्वेंट किया था और it is a P N junction diode and forward bias. Again इसे इसको किसमें बायस किया गया है, फॉरवर्ड बायस किया गया है, यानी कि पी टर्मिनल को पॉजिटिव से एंड एन टर्मिनल को negative terminal of the battery से जोड़ा गया है। इससे क्या होगा कि, uh, in, in which photons from of light strikes with electrons in the conduction band which generate a light which is monochromatic in nature. ये मोनोक्रोमेटिक नेचर ऑफ लाइट क्या होती है, ऐसी लाइट जिसकी वेवलेंथ और फ्रीक्वेंसी सेम होती है। कहने का, अ, मतलब ये है कि फॉरवर्ड बायस में ऐसा, अ, फॉरवर्ड बायस में ऐसा पीएन जंक्शन डायोड होता है जिसमें जब इल-, अ, जब करंट फ्लो होता है तब इलेक्ट्रॉन और, अ, होल्स के कॉम्बिनेशन से ऐसी लाइट एमिट होती है। यहाँ देखिए एमिशन का ये सिंबल बना हुआ है। तो ऐसी लाइट एमिट होती है जो कैसी होती है नेचर में, जो नेचर में मोनोक्रोमेटिक होती है। मोनोक्रोमेटिक लाइट किसे हम कहते हैं कि ऐसी लाइट होती है जिसकी वेवलेंथ यानी कि लैम्डा एंड फ्रीक्वेंसी यानी कि न्यू दोनों कैसे होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो उन्हें हम क्या बोलते हैं, लेजर लाइट बोलते हैं। तो जनरली लेजर लाइट क्या होती है, laser light are the monochromatic light in nature, they have same frequency and wavelength. Laser diode are expensive in comparison to LED. तो लेजर डायोड क्या है, तो एलईडी के अगर हम इसको एलईडी से कंपेयर करते हैं तो इनके कंपैरिजन में ये ज़्यादा महँगी होती हैं। तो इनको आपने कहाँ देखा होगा, ज़्यादातर आपने इनको बारकोड रीडर में, लेजर प्रिंटिंग में, स्क्रीनिंग में या फिर मेडिकल इक्विपमेंट्स में फॉर टिश्यू कटिंग के लिए देखा होगा। तो ये टिश्यू कटिंग कैसे करेगी, अ, अगर आप इसका, अ, बहुत ही सिंपल या बहुत छोटा एग्जांपल देखेंगे तो आपके कंप्यूटर के माउस में ये लगे होते हैं, लेकिन वो लाइट जो होती है बहुत ही कम फ्रीक्वेंसी की होती है। हम सभी जानते हैं कि रेड कलर जो होता है नेचर में उसकी फ्रीक्वेंसी बहुत कम होती है। अगर आप, अ, इस चीज़ को जानते होंगे विबग्योर को, अगर आप विबग्योर को जानते हैं तो आपको पता होगा कि, अ, ऊपर से नीचे आते तरफ फ्रीक्वेंसी क्या होती है, ज़्यादा होती है। फ्रीक्वेंसी यहाँ पे सबसे हाईएस्ट होती है और यहाँ पे सबसे लोएस्ट होती है। तो रेड लाइट की क्योंकि फ्रीक्वेंसी ज़्यादा होती है इसलिए वो ज़्यादा नुकसान नहीं करती है, और ब्लू लाइट की जो फ्रीक्वेंसी होती है वो सबसे ज़्यादा होती है, देन वायलेट की सबसे ज़्यादा होती है एप्लीकेशन पार्ट में। और जिस तरीके की लाइट होती है उसी तरीके जितनी ज़्यादा फ्रीक्वेंसी होती है ये उतना ज़्यादा ही महँगा होता जाता है और ये उतना ज़्यादा ही हार्मफुल हो जाता है। तो जो मेडिकल इक्विपमेंट्स होती है उनमें मोस्ट प्रोबेबली ब्लू या ग्रीन लाइट यूज़ की जाती है जो टिश्यू कटिंग के लिए यूज़ होती है। आगे देखते हैं what is Schottky diode. Schottky diode को कब बनाया गया था, 1938 में वॉल्टर एच शॉटकी के द्वारा बनाया गया था। ये एक जर्मन फिजिशियन थे। Schottky diode is a material semiconductor diode that has less forward bias voltage drop. इसमें क्या होता है, वो फॉरवर्ड वोल्टेज ड्रॉप जो होता है वो कम होता है।
क्यों कम होता है, आइए देखते हैं। तो एक्चुअली में शॉटकी की जो संरचना है, जिसको बनाया ही इस तरीके से जाता है कि इसमें बहुत ही कम वोल्टेज में बहुत ज़्यादा अच्छे से ये वर्क करे। तो होता क्या है, इसकी जो पी टाइप होता है उसको पी टाइप को हटा के इसको किससे बनाया जाता है, एम टाइप से बनाया, और एन तरफ, अ, जो होता है नॉर्मल जो एन टाइप के जो डायोड्स होते हैं उनको यूज़ किया जाता है। अब दोनों में ही क्या हो गया, मेटल में हम सभी जानते हैं metal is good conductor of electricity, तो यहाँ भी इलेक्ट्रॉन्स अच्छे होते हैं और यहाँ भी इलेक्ट्रॉन्स अच्छे होते हैं। तो बस इलेक्ट्रॉन्स क्या होते हैं, यहाँ पे एनर्जी मिलने तक स्टेशनरी होते हैं, लेकिन अगर इनको ज़रा से भी एनर्जी मिलती है तो ये क्या होते हैं, जल्दी से चलने लगते हैं, और इसके कारण डिप्लीशन जो लेयर होती है वो बहुत ही ज़्यादा छोटी रहती है, और जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं उस डिप्लीशन लेयर में उसको एक दूसरे से कंबाइन होने की या, अ, बहुत ज़्यादा हीट, अ, एमिट करने का उनको समय नहीं मिलता और ये डायोड अच्छे से वर्क करता है। In this diode metal such as aluminium, platinum replaces P type semiconductor, it has low forward voltage drop and a very fast switching action. और क्योंकि इसको ज़रा से ही वोल्टेज से इलेक्ट्रॉन इसमें रिकॉम्बिनेशन होने लगता है तो इसका स्विचिंग एक्शन बहुत फास्ट होता है। They are used in high power application where good efficiency is required as rectifier and switches. और इनको कहाँ पे आपने देखा होगा, रेक्टिफायर या स्विचेस के रूप में आपने इनको ज़्यादातर देखा होगा। और ज़्यादातर ऐसे इक्विपमेंट जिनमें ज़्यादा आवाज़ आने की संभावना है वहाँ पे ज़्यादा यूज़ किया जाता है, क्योंकि इनसे आवाज़ बहुत ज़्यादा कम होती है, इसलिए इनको ज़्यादातर कम्युनिकेशन के लिए उपयोग में किया जाता है। ये बहुत थोड़े से ही वोल्टेज से चल पड़ते हैं। आगे देखते हैं what is avalanche diode. Avalanche diode क्या होता है, ये एक पीएन जंक्शन डायोड होता है जो किसमें बना है, रिवर्स बायस में बना है। रिवर्स बायस में होने के कारण क्या हो जाता है, मैंने पहले ही बताया डिप्लीशन लेयर बहुत चौड़ी हो जाती है। अब डिप्लीशन लेयर चौड़ी होने के बाद में क्या होता है, अगर फर्दर इसमें करंट को भेजा जाए या फिर इलेक्ट्रॉन्स को भेजा जाए और फर्दर अगर इसमें करंट बढ़ती रहती है तो एक समय आता है कि गर्म होने के कारण ये डिप्लीशन लेयर टूट जाती है। एप्लेशन, एवलांच का जो, अ, मेन चीज़ है टूटना, हम एवलांच अगर हम, अ, इसकी लिटिल टर्म देखें तो जो आपने सुना होगा ना, अ, ग्लेशियर स्लाइडिंग होती है जो, उसको हम हिं-, उसको हम एवलांच बोलते हैं, जो, अ, हिंदी में हम जिसको बोलते हैं हिमस्खलन, तो उसको हम एवलांच बोलते हैं इंग्लिश में, और उसी के तहत इसका नाम रखा गया है एवलांच डायोड, क्योंकि अ, करंट के ज़्यादा बढ़ने से क्या होता है, ये जो डिप्लीशन लेयर होती है ये ब्रेक डाउन हो जाती है, जिसके कारण ये खुद को नुकसान पहुंचा के आपके सर्किट की सुरक्षा करता है। This diode is design to experience avalanche breakdown at a specified reverse voltage. They protect electronic circuits against damaging in high voltage. So, uh, आगे देखते हैं what is Zener diode. Zener diode या फिर जेनर डायोड हम इसको कह सकते हैं। And these diode were invented by Clarence Melvin Zener in 1934। ये क्या होते हैं, ये स्पेशल पीएन जंक्शन डायोड होते हैं जो कि हेवीली डोप्ड होते हैं। इंपॉर्टेंट बात इसमें यही है कि ये डायोड कैसे होते हैं, हेवीली डोप्ड होते हैं and they are reverse bias in nature. ठीक है, रिवर्स बायस हम समझते हैं, रिवर्स बायस मतलब पी टर्मिनल को नेगेटिव से जोड़ना और एन टर्मिनल को पॉजिटिव से जोड़ना। इसमें क्या होता है, डिप्लीशन लेयर जनरली क्या होता है, डिप्लीशन लेयर चौड़ी होती है, लेकिन जेनर डायोड में ये डिप्लीशन लेयर चौड़ी नहीं हो पाती। क्यों? Because of the this reason. इनको क्या किया जाता है, इनको हैवीली डोप किया जाता है, जिसके कारण ये, अ, पी साइड में भी इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होते हैं, एन साइड में भी इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होते हैं, तो रिकॉम्बिनेशन ईजिली हो पाता है, हीटअप नहीं होती है ये डायोड और ये आपके सर्किट को बचा लेती है। तो इसकी इंपॉर्टेंट बात सिर्फ यही है कि इसे हैवीली डोप किया जाता है। तो when reverse bias the depletion layer does not get much broader. Narrow depletion layer has high electric field but less space which does not allow, allow uh, minority electrons to collide with the electrons in depletion layer resulted in less heat. अब जब इस डिप्लीशन लेयर में जब इलेक्ट्रॉन्स एक दूसरे से टकराते हैं तभी हीट जनरेट होती है और उसी के कारण ही क्या होता है कि, अ, डायोड या तो टूट जाते हैं या सर्किट खराब हो जाता है, लेकिन जेनर डायोड में ऐसा नहीं हो पाता, ये आसानी से करंट को फ्लो होने देने रहता है, जिससे ये हीट कम करता है, कम गर्म होता है और आपके सर्किट को गर्म होने से बचाता है। इसलिए जेनर डायोड को protect circuit even if they are provided high voltage, चाहे कितना भी करंट दिया जाए अगर वहाँ जेनर डायोड है तो वहाँ पे वो सर्किट की सुरक्षा करता रहता है। आगे बढ़ते हैं, हम देख लेते हैं कुछ basic components of electricity. So there are some basic components of electricity, जैसे कि resistor, the capacitors and the inductors. आइए एक एक करके सबको देख लेते हैं। रेजिस्टर क्या होते हैं? रेजिस्टर ऐसे कंपोनेंट्स होते हैं जिनको करंट के फ्लो को कंट्रोल करने के लिए बनाया जाता है। इसको किसने बनाया था? इसको ऑटिस फ्रैंक बॉयकिन ने 1959 में बनाया था। It is electronic component whose primary function is to limit the flow of current. ये लिमिट करंट के फ्लो को क्या करता है? लिमिट करता है। It is basically of two types, linear and non linear. Linear क्या होता है? जिसकी वैल्यू चेंज होती रहती है वोल्टेज बढ़ने के साथ में, और नॉन लीनियर क्या होता है? Current flowing through resistor changes with change. अब इसमें, इसमें रेजिस्टेंस की वैल्यू चेंज होती है और इसमें करंट की वैल्यू चेंज होती है और वो टेम्परेचर, बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करके रखता है। देन वोल्टेज क्या होता है? एक छोटी सी टर्म है, वोल्टेज क्या होता है? Voltage is a pressure from electronic circuit which helps to move electronic charge between the two terminals. एक पॉजिटिव और नेगेटिव टर्मिनल के बीच में जो चार्ज फ्लो होता है वो किसके कारण होता है? वोल्टेज के कारण फ्लो होता है। रेजिस्टर की जो प्रॉपर्टी है उसे हम रेजिस्टेंस बोलते हैं। तो जो प्रॉपर्टी रेजिस्टर की होती है जिसके कारण वो करंट के फ्लो को या इलेक्ट्रिक करंट के फ्लो को लिमिट करके रखता है, इस प्रॉपर्टी को हम क्या बोलते हैं? उसका रेजिस्टेंस बोलते हैं। और इसको हम किसमें मेजर करते हैं? ओम्स में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, देखते हैं व्हाट आर कैपेसिटर्स। कैपेसिटर्स क्या होते हैं? कैपेसिटर्स इसको इवॉल्व जॉर्ज वॉन क्लीस्ट ने 1745 में इसको बनाया था। और ये कैसे इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स होते हैं? That has the property of storing electronic charges. इनको, इनकी प्रॉपर्टी होती है कि इलेक्ट्रॉनिक चार्जेस को क्या करते हैं? स्टोर करके रखते हैं। They are widely used in circuits blocking direct current while allowing alternative current. ये क्या करते हैं? डायरेक्ट करंट को ब्लॉक करते हैं और अल्टरनेटिव करंट को क्या करते हैं? अपने से पास होने देते हैं। They stores electrostatic energy and gives this energy to circuit when necessary. ये इस एनर्जी का स्टोर करते हैं और जब भी सर्किट को उसकी ज़रूरत पड़ती है तभी उसको देते हैं। इनका यूज़ कहाँ देखा होगा आपने? इलेक्ट्रॉनिक अप्लाइंसेज, व्हीकल में, नॉइस फिल्टरिंग जितने भी चीज़ें होती हैं उनमें ये होते हैं, कैपेसिटर्स होते हैं। रिमोट सेंसिंग में इनका यूज़ होता है। द कैपेसिटेंस वैल्यू, अच्छा कैपेसिटेंस क्या होता है? कैपेसिटर की जो प्रॉपर्टी है उसको हम कैपेसिटेंस बोलते हैं और उसको हम किसमें मेजर करते हैं? फेराड्स में मेजर करते हैं। कैपेसिटर को इस तरीके से डिनोट किया जाता है और this is the actual capacitor. आगे देखते हैं वाटर इंडक्टर्स। इंडक्टर क्या होते हैं? इंडक्टर को बनाया था नाइन एटीन थर्टी वन में माइकल फैराडे ने बनाया था। It stores energy in the form of magnetic field. ये क्या करता है? एनर्जी को मैग्नेटिक फील्ड के रूप में स्टोर करके रखता है। कैपेसिटर क्या करता था? एनर्जी को इलेक्ट्रोस्टैटिक एनर्जी के रूप में स्टोर करके रखता है, चार्ज को स्टोर करके रखता है। वहीं दूसरी तरफ इंडक्टर किसके रूप में एनर्जी को स्टोर करके रखता है? तो वो है मैग्नेटिक फील्ड के रूप में स्टोर करके रखता है। When electric current flows through it, it converts the stored electrical energy into mechanical energy. ये क्या करता है कि जो इलेक्ट्रिकल एनर्जी जिसको उसने स्टोर किया था इसको मैकेनिकल एनर्जी यानी कि चलने वाली एनर्जी में इसको कन्वर्ट कर देता है। It also नोन एज इसको हम कॉइल या चोक या फिर रिएक्टर के नाम से जानते हैं। और कहाँ इनका ज़्यादा यूज़ होता है? ट्यूनिंग सर्किट्स में, जैसे कि रेडियो और टीवी में जो ट्यूनिंग होता था पहले वाले, उनमें इनका यूज़ किया जाता था। सेंसर्स में, ट्रैफिक लाइट में ज़्यादा यूज़ होता है, फिल्टर्स में यूज़ होता है इनको सिग्नल को फिल्टर करने के लिए। और आप इनको चोक्स के नाम से जानते हैं जो ट्यूबलाइट और पंखे वगैरह में देखने को मिलते हैं। देन जो इंडक्टर जो भी, जो इसकी प्रॉपर्टी होती है उसको हम क्या बोलते हैं? इंडक्टेंस। और इसको हम नापते हैं हेनरी, जिसे कैपिटल एच से लिखा जाता है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं वाटर ट्रांजिस्टर्स। ट्रांजिस्टर को बनाया था विलियम शॉकली ने, हमने पहले पढ़ा था 1947 में। कहाँ बनाया गया था इनको? बेल लैब में बनाया गया था। It is a semiconductor device which is used in amplifiers. इनको एम्पलीफायर में यूज़ किया गया ताकि सिग्नल को एम्पलीफाई किया जा सके। एम्पलीफाई करना यानी कोई भी ऐसे सिग्नल जो बहुत ही वीक है उसको जब अच्छे, अच्छी एनर्जी के साथ जब उसको प्रोड्यूस किया जाए तो हम उसको बोलेंगे कि हम सिग्नल को क्या कर रहे हैं, एम्पलीफाई कर रहे हैं। तो ऐसा करने के लिए ट्रांजिस्टर्स का एज एन एम्पलीफायर यूज़ किया गया। इनको स्विचेस की तरह भी यूज़ किया जाता है to regulate electric switches. Transistor होता क्या है? ट्रांजिस्टर होता क्या है? It is a three terminal device और इसके जो थ्री टर्मिनल है उसको हम बोलते हैं collector, the emitter and the base. Collector generally positively charge होता है, एमिटर जो होता है वो निगेटिवली चार्ज होता है, बेस जो होता है वो न्यूट्रल होता है। ये दो टाइप के होते हैं, एक तो जिनको हम बोलते हैं बीजेटी यानी कि bipolar junction transistor, transistor, and the second one are FET यानी कि फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर। ट्रांजिस्टर को इस तरीके से डिनोट किया जाता है और एक्चुअली में ये कुछ इस तरीके के दिखते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं मॉसफेट क्या होता है। मॉसफेट एक तरीके का फील्ड इफेक्ट ट्रांजिस्टर है, as name signifies it is a metal oxide semiconductor field effect transistor. It is named so because the gate region of MOSFET is separated from the channel by a thin layer of metal oxide. Gate region में इसमें क्या होता है कि मेटल ऑक्साइड की एक थिन लेयर को इंट्रोड्यूस किया जाता है, इसी के कारण से metal oxide semiconductor field effect transistor कहा जाता है। MOSFET has many advantage over other kind of transistor because it offers high input impedance and low output impedance. ठीक है, तो इसी इसी कारण हम इन्हें inverter and high frequency amplifiers में ज़्यादा यूज़ करते हैं। कुछ इस तरीके के दिखते हैं। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं what are integrated circuit. Integrated circuit क्या होता है? इंटीग्रेटेड सर्किट डिजाइंड अर्लियर, जो पहले सर्किट बनते थे वो वेरी बल्की होते थे, यानी बहुत बड़े होते थे, difficult to design small portable appliances. तो बड़े होने के कारण छोटे अप्लायंसेस को बनाना उन सर्किट की हेल्प से बहुत मुश्किल होता था। Also previous circuits were not sometime safe and shock proof, और पहले के सर्किट इतने सिक्योर नहीं हुआ करते थे, शॉक प्रूफ नहीं हुआ करते थे, इसलिए उनका यूज़ थोड़ा कम होता था। लेकिन 1959 में Robert Noyce along with his partners invented IC या फिर इंटीग्रेटेड सर्किट का इन्वेंशन किया, which set a new milestone in the evolution of electronic. Electronics के फील्ड में बहुत बड़ा ये टर्निंग पॉइंट था, क्योंकि इंटीग्रेटेड सर्किट के आ जाने से चीज़ें क्या होने लगी, छोटी होने लगी। It is a microchip on which thousands and electronic components such as resistor, capacitor, transistor are fabricated. तो आईसी क्या होती है, इस तरीके की आईसी आपने अक्सर इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स में देखी होगी, इसमें बहुत सारे कैपेसिटर, ट्रांजिस्टर एंड जो होते हैं उनको फैब्रिकेट किया जाता है रेजिस्टर्स को। और इसके कारण क्या होता है कि एक सिंगल चिप में बहुत सारी प्रॉपर्टीज़ होने के कारण जो इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स होते हैं, इलेक्ट्रॉनिक जो अप्लाइंसेज होते हैं, उनका साइज़ छोटा होने लगा। और इसी के चलते आईसीज ही आज हम देखेंगे तो ज़्यादातर इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जो होते हैं उनमें आईसी एक बेसिक सर्किट के रूप में यूज़ किया जाता है। तो it is used in oscillator, amplifier, microprocessor, timer etcetera. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं जनरेशन ऑफ आईसी। आईसी बहुत सारी जनरेशन में आया, जब इसको इन्वेंट किया गया था तब से लेके अभी तक इसमें काफ़ी चेंजेस आए और चेंज के हिसाब से इसमें बहुत सारे एडवांटेजेस भी आए। तो देख लेते हैं सबसे पहले 1963 में कौन सा आया, एसएसआई या फिर स्मॉल स्केल इंटीग्रेशन। इसमें क्या होते थे, इसमें लगभग 100 या 100 से कम ट्रांजिस्टर होते थे एक सर्किट पे। देन 1970 में एमएसआई आया, मीडियम स्केल इंटीग्रेशन। इसमें 100 से लेकर 300 तक के ट्रांजिस्टर हुआ करते थे एक सिंगल सर्किट पे। देन 1975 में LSI, which stands for large scale integration and it comes with 300 to 30,000 of transistor in a single chip. Then in 1980 VLSI means very large scale integration, means 30,000 to 1 million transistor हुआ करते थे एक चिप पर। देन 1990 में अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन यानी कि ULSI, जिसमें ज़्यादा से ज़्यादा 1 मिलियन ट्रांजिस्टर हुआ करते थे एक सिंगल सर्किट पर। और आज जो, जो फ्यूचर में हम कहीं अगर देखने को मिला जा सकता है या फिर आज जो हमें देखने को मिलता है वो होता है GSI या फिर giga scale integration, which has more than 1 billion of transistor on a single chip. आगे बढ़ते हैं, देखते हैं माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है। Microprocessor controlling unit which is fabricated on a small chip capable of performing ALU operations and communicate with the other devices connected to it. तो माइक्रो प्रोसेसर क्या होता है, एक चिप होती है, आपने इसको एक चिप के रूप में एक, आपके कंप्यूटर की चिप में देखा होगा, एक सिल्वर कलर की चिप होती है, बेसिक प्रोसेसर के नाम से भी हम इसको जानते हैं। तो इसकी क्या परफॉर्मेंस होती है, ये ALU के जैसा टास्क भी करता है और ये कंप्यूटर के बाकी या फिर किसी भी मशीन के बाकी कंपोनेंट से ही क्या कर सकता है, कम्युनिकेट कर सकता है, बात कर सकता है, उनको इंस्ट्रक्ट कर सकता है। ALU stands for arithmetic logical unit, means ये लॉजिक्स के थ्रू 0 1 इनका यूज़ करके एंड और और गेट्स का यूज़ करके ये क्या करता है, लॉजिकल ऑपरेशंस को परफॉर्म करता है और जिसके कारण ही वो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स के बाकी पार्ट को इंस्ट्रक्ट कर सकता है। तो microprocessor, the microprocessor flows a sequence, sequence of fetch, decode and execute. Fetch मतलब इंस्ट्रक्शन को लेना, देन उस इंस्ट्रक्शन को डिकोड करना और फिर जो भी इंस्ट्रक्शन मिला था उसके हिसाब से वर्क करना यानी कि एग्जीक्यूट करना। In 1971 world's first single chip microprocessor Intel 4004 was fabricated by Intel and was created and designed by Federico Faggin and Stan Ted Major. तो सबसे पहले जो ट्रांजिस्टर बना था वो था इंटेल 4004, जिसको इंटेल कंपनी ने बनाया था और ये 1971 में बना था, जिसको फेडरिको फैगिन ने और स्टैन टेड मेजोर ने बनाया था। It is not only used for computer but is almost all electronic devices like watch, TV, washing machine etcetera. तो माइक्रो प्रोसेसर ज़रूरी नहीं है सिर्फ कंप्यूटर में यूज़ होते हों, ये बहुत सारे इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स जैसे कि वॉच, टेलीविजन, वॉशिंग मशीन, इन सब में भी यूज़ किए जाते हैं। आगे बढ़ते हैं, हम देख लेते हैं what is the development of electronics in India.
In 1970 establishment of electronic department 1971 में भारत में electronics डिपार्टमेंट की स्थापना हुई। Then in 1974 26 June 26 June of 1974 establishment of CEL. CEL stand for Central Electronics Limited, जो कि कहाँ है? गाजियाबाद में है। इसका हेडक्वार्टर्स न्यू दिल्ली में, चेयरमैन इसके श्री चेतन प्रकाश जैन है अभी। एंड डिपार्टमेंट क्या है, ये किस डिपार्टमेंट के अंडर वर्क करता है? Department of scientific and industrial research, ministry इसकी ministry of science and technology. And अभी करंटली ये किस पर काम कर रहा है? Solar panel and railway network maintenance पे ये काम कर रहा है। Then in 1980 S T Q C and standard testing and quality certification नाम की एक ऑर्गेनाइजेशन बनी। It is attached office of MeitY. MeitY means Ministry of Electronics and Information Technology. Then in 1984 comes SAMEER. SAMEER stands for Society for Applied Microwave Electronic Engineering and Research. ये कहाँ है? ये आईआईटी बॉम्बे में है and it is an autonomous body under Department of Electronics. Then in 1985 to 1990 के बीच में promotion of electronic industry in seventh five year plan में इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के प्रमोशन की बात की गई थी। और 1990 में सी मैट यानी कि centre for materials for electronic technology establish establish की गई कहाँ पे? पुणे में। ये किसके अंदर वर्क करता है? Under the department of electronics and information technology, ministry इसकी ministry of communication and information technology. Currently इसकी 3 लैब्स हैं कहाँ कहाँ पे? पुणे में, हैदराबाद में, तिरसुर में, और इसका हेडक्वार्टर है हैदराबाद में। 1991 में मीटी यानी कि ministry of electronics and information technology को स्टैब्लिश किया गया। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? न्यू दिल्ली में। सेक्रेटरी इसके हैं अजय प्रकाश साहब ने, ये आई एस आई है। फिर, अ, फर्स्ट अप्रैल 1993 को ई एच आई पी यानी electronics hardware technology park of India schemes को स्टैब्लिश किया गया। 1994 में national institute of electronics and information technology को स्टैब्लिश किया गया। देन इन 2000 में technology development board of India को स्टैब्लिश किया गया, जो कि एक स्टैट्यूटरी बॉडी है। स्टैट्यूटरी बॉडी मीन्स इसको किसी एक्ट के थ्रू स्टैब्लिश किया गया था इंडिया में, और ये टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट बोर्ड एक्ट 1995 के तहत इसको बनाया गया था। इन 2019 में नेशनल electronics पॉलिसी को प्रपोज किया गया, किसके द्वारा? मीटी के द्वारा। And it is works for the electronic system design and manufacturing. ये क्या काम करता है? They promote the manufacturing of core electronic components and promotes industry led R and D innovation in the sectors of electronics, जैसे कि five G, A I, V R, drones etcetera. So that's all about electronics and MPPSC syllabus. If you like the video, please hit that like button and also subscribe my channel for more updates about the videos. Please hit that bell button near it. And if you find this video useful, please share with your friends and whom need. And, uh, that's all. Thanks for watching. Thank you.